तुम्हारी ये गवर्नमेंट हमारी नॉन वायलेंट डेमोक्रेटिक मूवमेंट को सप्रेस कर रही है। वो आज के इस गांधी को टॉलरेट नहीं कर सकते।
ये जो वीडियो आप लोगों ने अभी देखी है, ये मैंने आप लोगों को मॉर्निंग में भी दिखाई थी। बेसिकली इस वीडियो से आगे मैं आप लोगों के माइंड में थोड़ी सी क्लैरिटी लेकर आना चाहता हूँ। कई सारे बच्चों के द्वारा कमेंट किया गया था और मेल भी किया था कि सर पूरा केस क्या था, एक बार उसके बारे में बता दो। देखिए, हमारे देश में टाइम टू टाइम बहुत सारे बॉम्ब ब्लास्ट होते रहे। जम्मू एंड कश्मीर वाले एरिया में काफ़ी सारी जो है झड़प वाली घटनाएं होती रही हैं, जिसमें हमारे देश के कई सारे सिक्योरिटी फोर्स के जो जवान हैं वो भी शहीद हुए हैं। तो ये यहाँ पर जो केस था ये 2017 में चला, जब यहाँ पर बेसिकली यासीन मलिक को पकड़ा गया, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर केस में अभी इनको फांसी की सज़ा सुना दी गई है, बेसिकली उम्र कैद की सज़ा सुनाई गई है, सॉरी। तो इनकी उम्र कैद को एनआईए के द्वारा बोला गया फांसी में कन्वर्ट कर देना चाहिए, जो कि यहाँ पर इनके द्वारा एक तरीके से देश के खिलाफ साजिश रची गई। तो अभी यहाँ पर जो टेरर फंडिंग की जाती है, यानी कि टेररिस्ट को जो फंडिंग दी जाती है, उसका मतलब है कि देश के खिलाफ कुछ करना चाहते हैं। तो इसलिए बोला गया कि इनको जो है फांसी की सजा होनी चाहिए, एनआईए के द्वारा ये बोला गया, क्योंकि देश के खिलाफ साजिश करने का मतलब है कि उस देश में इस इंसान को रहने का कोई हक नहीं है। तो एनआईए के द्वारा अपनी सारी जो भी बातें बोली गई हैं, जो जो भी इनके ऊपर आरोप लगाए गए हैं, उन सारे आरोप के एनआईए ने बाकायदा पूरे सबूत पेश किए कि कहाँ कहाँ पर इस इंसान ने पाकिस्तान के समेत मिलकर हमारे देश के अंदर में कैसे टेररिस्ट घटनाओं को अंजाम दिया और बड़ी बड़ी आतंकवादी घटनाएं जिसकी वजह से कई सारे बेगुनाह लोगों को भी जान गई, और इसी के साथ में हमारे जो जवान हैं वो भी यहाँ पर उन्हें भी बेसिकली शहीद हुए। अब सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर यह आता है कि जब यहाँ पर पूछा गया ये सारी घटना सुनने के बाद में और इनके द्वारा कबूल भी किया गया कि हाँ ये सारी घटनाएं मेरे द्वारा की गई है, तो उस टाइम पर फिर यासीन मलिक से पूछा गया कि इसमें तुम्हारी क्या राय है, तुम क्या बोलना चाहते हो, मतलब तुम्हारे ऊपर जो आरोप लगाए गए हैं वो सही है या फिर गलत है, तुम इसके बारे में क्या अपनी कुछ बातें रखना चाहते हो। तो इस इंसान के द्वारा बोला गया कि लास्ट 28 साल से मैं अहिंसा की राजनीति कर रहा हूं, ठीक है, यानी कि 28 साल से मैं अहिंसा की राजनीति कर रहा हूं यहाँ पर, और ये जो अहिंसा की राजनीति है, इस राजनीति के टाइम पर मैंने कोई भी ऐसी घटना को अंजाम नहीं दिया जिससे देश को नुकसान पहुंचे और किसी भी ऐसी घटना में मैं डायरेक्टली शामिल नहीं रहा हूं। अगर बात करें तो देश के सात प्रधानमंत्रियों के साथ में मैंने मिलकर काम किया, गुजराल साहब से लेकर, अगर बात करें इनके द्वारा बोला गया गुजराल साहब से लेकर अटल बिहारी वाजपेयी जी तक का साथ में हमारे द्वारा काम किया गया, और इवन अटल बिहारी वाजपेयी जी ने तो मुझे पासपोर्ट भी दिया। इसके बाद मैं हार्वर्ड गया यूनिवर्सिटी के अंदर लेक्चर लेने, मतलब वहां पर जो मैं पहुंचा वो भारत को मैंने रिप्रेजेंट किया वहां पर जाकर, और हर एक प्रधानमंत्री के साथ में मिलकर मैंने काम किया और महात्मा गांधी जी का पाथ फॉलो किया। यानी कि आप लोगों को पता है कि जब इंसान का आखिरी वक्त आता है उसको सारी ज्ञान की बातें दिखने लगती है, उससे पहले उसकी हरकतें जो भी हैं वो उसको एंजॉय करता रहता है, पर लेकिन जैसे यहाँ पर दिखता है कि हाँ अब जो है गले में फांसी पड़ने वाली है, तो फिर इंसान को जो है गांधी प्रवृत्ति यहाँ पर याद आने लगती है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। नाइनटीन नाइंटीज़ की मैं बात करूं, वायुसेना के चार जवान जो है उसकी भी हत्या का आरोप इसके इंसान के ऊपर लगा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग समझ सकते हैं। तो कहने का मतलब यहाँ पर बहुत सारी ऐसी घटनाएं आप लोगों को देखने को मिलेगी।
जो कि यहाँ पर आज की डेट में इसके ऊपर आरोप लगे हुए हैं। और उसके बाद में तो वही बात हो गई कि आप लोगों ने नॉर्मली सुना होगा कि इतने सारे चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, और कहते हैं हिंदू की भाषाओं में कि सारे कांड करके फिर गंगा जी नहाओ। मुस्लिम में कहते हैं ना कि हज पर चली, और हिंदू में कहते हैं कि गंगा में नहाओ, सारे कांड कर्म तुम्हारे धुल जाएंगे। तो वही बात इनके द्वारा बोली जा रही है कि जो हरकतें की गई हैं उसके बारे में जिसके द्वारा एनआईए ने अपनी सारी जो बातें रखी हैं, तो उसको लेकर यहाँ पर ये उसको छोड़कर ये कह रहे हैं कि जो पिछले 28 सालों में किया है उसके लिए थोड़ी सी रियायत बरतनी चाहिए। रियायत इतनी बरती जाए, एनआईए कह रही है फांसी की सजा दे दे, तो फांसी की सजा अगर नहीं दी जाए, हालांकि वो सब चीजें कोर्ट डिसाइड करेगा। 28 सालों में जो भी काम किया अगर वो अच्छा है, देखते हुए उसको कोर्ट को कम से कम अगर अच्छा लगे तो ही यहाँ पर कुछ अपने डिसीजन लेने चाहिए, वरना एनआईए जो कह रही है उसके बारे में आप लोगों की क्या राय है, आप लोग अपनी राय बता सकते हैं। आप लोग क्या सोचते हैं कि सुधरने का मौका देना चाहिए या फिर जो भी, आप लोग अपनी राय रख सकते हैं, ठीक है। तो ये था पूरा किस्सा। I hope कि आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी आई होगी और कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट न्यूज है यहाँ पर, अभी रिसेंटली वर्ल्ड बैंक के बारे में बात करूंगा, सॉरी जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करेंगे। अभी यहाँ पर world of work trend report 2022 publish की गई। डायरेक्ट पहला क्वेश्चन तो आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि ये रिपोर्ट जो है किसके द्वारा पब्लिश की गई है, तो इसके बारे में पता होना चाहिए, तो इसके बारे में समझेंगे। कई सारे न्यूज़पेपर के द्वारा ये आर्टिकल कवर किया गया, साथ में हिंदू के द्वारा भी कवर किया गया। UPSC prelims GS paper 2 international organisation और जो उनकी रिपोर्ट्स होती हैं उसके बारे में अगर कोई आप लोगों से पूछ ले तो ये एक अच्छा क्वेश्चन आप लोगों का बन जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर ये होता है कि आप लोगों को पता है कोविड नाइनटीन जो है जब से आया तब से लेके दुनिया भर के लोगों की जॉब गई है। जॉब जाना एक अलग बात है, बहुत सारे लोग जो फुल टाइम जॉब करते थे वो पार्ट टाइम जॉब पर भी आ गए हैं, ठीक है। तो बहुत सारे लोग जो पहले अच्छी जगह जॉब करते थे उनकी जॉब की कंडीशन भी डिटोरेटेड हो गई है, इनकी बुरी हो गई है। तो ये सारी सिचुएशन को ध्यान में रख के अगर हम लोग चलें तो एक अलग ही पैटर्न आप लोगों को यहाँ पर दिखाई देगा। अभी बात की जा रही है यहाँ पर जो वर्ल्ड ऑफ वर्क के बारे में बात करें तो ये किसके द्वारा पब्लिश किया गया, तो याद रखिएगा इसका नोवा संस्करण है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बन सकता है। तो नाइन्थ एडिशन है और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहाँ पर प्रस्तुत किया गया। वही इसको बेसिकली मॉनिटर करता है कि कहां कहां पर क्या क्या चीजें चल रही हैं। उसके द्वारा बड़ी ही इंपॉर्टेंट बात ये बोली गई कि ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर ध्यान से आप लोग देखोगे 3.8% जो एम्प्लॉयमेंट जो है वो अभी यहां पर कम हुई है। बेसिकली यहां पर अगर पहले के कंपेयर में आप लोग बात करोगे ग्लोबल लेवल पर ड्रॉप आउट हुआ है अभी 2021 में, अगर आप लोग बात करोगे फर्स्ट क्वार्टर में 2022 में जो आप लोगों को देखने को मिल रहा है 2021 के साथ में अगर आप लोग कंपेयर करेंगे, यानी कि 2020 में कोविड नाइन्टीन की वजह से ऑल ओवर वर्ल्ड में पेंडेमिक की वजह से लॉकडाउन लग गया, 2021 में सिचुएशन सुधरी, पर लेकिन फर्स्ट क्वार्टर में जब 2022 में हम लोग आए तो फिर से कंडीशन जो है वो खराब हो गई, ऐसा यहां पर इनके द्वारा बोला जा रहा है। देखिए पेंडेमिक के कंपेयर के साथ में जब करते हैं चीजों को तो एक अलग ही सिचुएशन निकल कर आती है और इससे पता चलता है कि 11.2 करोड़ जॉब जो है वो लॉस्ट हो चुकी हैं इस ड्यूरेशन में। फिर से ध्यान से सुनिए, ये सारी जो जॉब के बारे में बात कर रहा हूं ये भारत के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, ये पूरी दुनिया के बारे में यहां पर बात की जा रही है। ऑल ओवर वर्ल्ड में कोई ना कोई इंसान कोई ना कोई काम कर रहा है, कोई यहां पर आज के डेट में घर में झाड़ू पोछे का काम कर रहा है, कोई आप लोगों को देखने को मिलेगा कोई एसी ठीक करने का, कोई बिजली के पंखे ठीक करने का काम कर रहा है, ठीक है, कोई यहाँ पर कहीं सड़क सड़क का कंस्ट्रक्शन चल रहा है, कहीं कोई ब्रिज बन रहा है। तो दुनिया भर के काम आप लोगों को आज के डेट में देखने को मिल जाएंगे। सोचो यहाँ पर उस टाइम पर जब लॉकडाउन लग गया, इतने सारे आज के डेट में जो जोमेटो में, उबर में, ये ओला, ये सारे काम कर रहे इतने सारे, उन सब लोगों का क्या हुआ? तो इतनी सारी कंडीशन हो गई जिसकी वजह से दिखने लगा कि सिचुएशन खराब हो रही है और लोगों के हाथ में आज के डेट में पैसा नहीं है, इसकी वजह से इन्फ्लेशन भी आप लोगों को कंडीशन जो है वो और ज्यादा उनके ऊपर मार करता हुआ जा रहा है। तो ये जो नाइन्थ इसका संस्करण है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन मॉनिटर का, जो कि वर्ल्ड ऑफ वर्क के बारे में यहां पर बात कर रहे हैं। तो इसके बारे में जब आप लोग ध्यान से समझोगे तो ग्लोबल में आप लोगों को एक सिचुएशन देखने को मिलेगी कि यहां पर एक आज की डेट में जो लेबर मार्केट है वो बोला तो गया था कि रिकवर कर रही है, पर लेकिन उतनी रिकवरी पर यहां पर है ही नहीं है। फिर से यहां पर कंडीशन देखने को मिल रही है जिसकी वजह से रिकवरी खराब हो गई। मतलब मतलब कि यह था कि कोविड नाइन्टीन ने कमर तोड़ दी, कमर तोड़ने के बाद में लगा कि यार थोड़ा सा उठकर चलेंगे, पर लेकिन फिर से रसिया के द्वारा जो यूक्रेन पर अटैक किया गया उसने फिर से धड़ाम मुंह यानी मुंह के बल गिरे फिर से आकर। उसके बाद में फिर यहाँ पर इन्फ्लेशन जो है वो अपनी मार झेली रहे हैं लोग। जो सामान पहले पांच रुपए में आता था वो सामान सात रुपए में आ रहा है, तो यानी कि लोगों के हाथ में पैसे की और ज्यादा कमी होती जा रही है। और कॉन्टिन्यूअसली अभी भी कोविड नाइन्टीन की वजह से जो कंटेमिनेशन जोन है अभी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। कुछ दिनों पहले चाइना ने अभी यहाँ पर सब जगह लॉकडाउन लगा दिया था अपनी कुछ सिटीज के अंदर में, अभी ये कंडीशन देखने को मिल रही है। और अभी सेम पैटर्न आप लोगों को मोंकी पॉक्स की वजह से देखने को मिलेगा। तो सिचुएशन ऐसी हो गई है कि अनप्रेडिक्टेबल चीजें आप लोगों को देखने को मिल रही है ऑल ओवर वर्ल्ड में, जो कि लोगों को सोचने के लिए भी मजबूर कर रही है। तो इसके बारे में समझना पड़ेगा क्या सिचुएशन है, कहां पर क्या मुद्दा सही हो सकता है वो जानना पड़ेगा, तभी हम लोग चीजों को आगे लेकर चल पाएंगे। आगे अगर बात करूं आप लोगों से, यहां पर कई सारी की हाईलाइट्स हैं, जैसे स्टेटमेंट देकर आप लोगों से क्वेश्चन पूछ ले जाएं तो आप लोग आंसर क्या दोगे। तो पहले कुछ क्वेश्चन भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूं ताकि आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी रहे। जैसे क्वेश्चन है यहाँ पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, तो बोला गया कि स्टेब्लिश की गई थी यहाँ पर एजेंसी, ये बेसिकली लीग ऑफ नेशन के द्वारा है बेसिकली उस टाइम पर जब वर्ल्ड वॉर फर्स्ट बेसिकली खत्म हुआ था। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है एक पर्टिकुलर ट्रीटी के बारे में, तो आप लोगों से कई बार पूछा जाता है ट्रीटी ऑफ वर्साई के बारे में, ठीक है। तो ये ट्रीटी उन्नीस सौ उन्नीस में हुई थी, इसके द्वारा स्टेब्लिश की गई थी। तीसरा बोला गया कि फर्स्ट स्पेशलाइज एजेंसी है यूएन की जो नाइनटीन फोर्टी सिक्स में बनाई गई। तो सही आंसर यहां पर क्या है? ए में बोला गया वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री एंड डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबो। सही आंसर आप लोग बताइए, इसका सही आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों के सामने, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को नोबेल पीस प्राइज भी मिला। जी हाँ, ये इतनी इंपॉर्टेंट है, इसको नोबेल पीस प्राइज भी मिल चुका है, तो और भी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए यहाँ पर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में पूछे गए हैं। इवन इंटरनेशनल जो यहाँ पर जो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में अगर बात करें, आप लोगों से ऑलरेडी यहां पर क्वेश्चन दो हज़ार अठारह में जो UPSC के द्वारा पूछा गया, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के जो कन्वेंशन है अड़तीस और बयासी, एक सौ बयासी, एक सौ अड़तीस और एक सौ बयासी, ये किससे रिलेटेड है यहां पर ये, तो ये क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा गया। तो इस तरीके से भी आप लोग समझ सकते हैं। तो बहुत सारी ऐसी चीजें जो आर्टिकल के अंदर आप लोगों को जानने को मिलेगी और कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। इसी के बारे में एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए स्पेशल बनाया गया है जो कि और इंपॉर्टेंट होगा। यहां पर बात की जा रही है कि करेक्टली आप लोगों को मैच करना है सी नाइनटी एट, सी वन वन वन, इसी के साथ में सी वन थ्री एट और सी वन एटी टू, ये किस किस से रिलेटेड है? आप लोगों ने देखा ना अभी UPSC के द्वारा क्वेश्चन पूछ लिया गया, तो इस तरीके से डिस्कस करूंगा कि ये क्वेश्चन भी आप लोग अच्छे से कवर कर पाएंगे। तो ये क्वेश्चन अगर आप लोग इस तरीके से फ्रेमवर्क में आप लोग लेकर चलेंगे ना, तो इनको हम लोग अच्छे से एंजॉय भी कर पाएंगे। कई सारे बच्चे बोले कि सर आर्टिकल डिस्कस करने से पहले एक बार क्वेश्चन बता दिया करो अगर उस आर्टिकल के कुछ क्वेश्चन है। देखिए मैं कोशिश करूंगा, कई बार ऐसा रहता है दिमाग से निकल जाता है, पर लेकिन आर्टिकल जैसे बता दिया एक बार कि हाँ ये आर्टिकल इससे लिया गया है, फिर मैं आप लोग क्वेश्चन दिखा दूंगा कि कौन कौन से क्वेश्चन है, ताकि आर्टिकल को और अच्छे से आप लोग सुन पाओ। ठीक है, ऐसा ठीक रहेगा ना? ठीक है, आगे चलते हैं। अभी यहाँ पर अभी यहाँ पर क्या क्या बात की जा रही है, अभी यहाँ पर बात की जा रही है की हाईलाइट्स के बारे में। और की हाईलाइट्स में इंपॉर्टेंट क्या चीज निकल कर आती है कि अगर बात करें ऑल ओवर वर्ल्ड में, जो मैंने अभी बताया कि 3.8% जो है लोग अभी यहां पर पहले क्राइसिस के पहले अगर काम करेंगे तो अभी यहां पर इतने कम हो गए, तो इसका मतलब यह है कि अभी यहां पर 11.2 मिलियन जो फुल टाइम जॉब है वो खत्म हो गई है, ऐसा एक्सपेक्टेशन लगाया जा सकता है। और एक मिलियन में जो है वो 10 लाख होते हैं, अगर आप लोग इसको करोड़ में कन्वर्ट करोगे तो 11.2 करोड़ ये हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आप लोग इससे अंदाजा लगा सकते हैं। तो एक ह्यूज नंबर है जो यहां पर अभी आप लोगों को सिचुएशन देखने को मिल रही है। जेंडर गैप के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो ये काफी इंपॉर्टेंट यहां पर हो जाता है। क्यों? क्योंकि जब जॉब जा रही होती है हम लोग को ये देखना होता है कि लड़के की जॉब गई है या फिर लड़की की जॉब गई है, यानी कि बॉय की जॉब गई है या फिर गर्ल की जॉब गई है, तो ये भी आप लोग समझोगे। तो ज्यादातर लड़कियां तो सबसे पहले यहां पर इसका शिकार बनती है, तो इसकी वजह से जेंडर गैप जो है और ज्यादा बढ़ जाता है। और यहां पर अगर बात करें इसकी वजह से यहां पर लोअर मिडिल जो इनकम कंट्री है, यानी कि हमारे जैसा देश है, उसके ऊपर और ह्यूज इंपैक्ट इसका पड़ता हुआ नजर आता है। तो ये बातें आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो ये सारी बेसिक चीजें हैं जो आप लोगों को इसके बारे में पता होना चाहिए और कल को कोई भी कंफ्यूजन इससे रिलेटेड आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये है बेसिक मुद्दा इसके बारे में जो कि आप लोग समझिएगा। की हाईलाइट्स के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं तो यहां से ऐसा नहीं कि एक जगह इसका इंपैक्ट पड़ता है। ठीक है, इसने सारे एनालिसिस किए उठाकर कि कहां कहां पर सोसाइटी पर इंपैक्ट पड़ रहा है। इन्फ्लेशन ने कम, काम खराब कर रखा है। फाइनेंशियल टर्बुलेंस, टर्बुलेंस मतलब अशांति, जैसे पानी ठंडा पानी है बिल्कुल एक समुद्र का बिल्कुल या नदी का, उसमें पत्थर आप लोग फेंक दो ले जाकर, तो जो हल जो भूचाल आता है तो वो टर्बुलेंस आप लोग बोल सकते हैं, जो एक तरीके से हिल जाती है, अशांति आ जाती है। तो लोगों को आप लोगों ने देखा सेंटर ने स्टेट को पैसा नहीं दिया क्योंकि सेंटर की खुद खस्ता हालत हो रखी थी, स्टेट नीचे तक काम नहीं पहुंचा रहा है क्योंकि उसके पास में टैक्स नहीं आ रहा है, तो हर एक इंसान के पास में पैसा नहीं है यहाँ पर अपना डे बाय डे की एक्टिविटी को पूरा करने के लिए, तो वो दिक्कतें देखने को मिल रही है। तो हर एक लेवल पर आप लोगों को यहाँ पर लोग जो है वो इरिटेट होते हुए नजर आए। इसी के साथ में पोटेंशियल डेट डिस्ट्रेस आप लोगों को देखने को मिला। ऋण के चक्कर में लोग काफी ज्यादा परेशान हुए, लोगों के पास में पैसा नहीं था अपनी डे बाय डे की चीजें खरीदने के लिए, तो लोग ऋण भी ले रहे थे और वो भी उनको काफी महंगा पड़ रहा था, तो उससे दिक्कत पड़ रही थी। ग्लोबल चेन सप्लाई डिसरप्ट हो गई। जैसे मैंने बताया, जब यहां पर आज की डेट में अगर आप लोग अब आज की डेट में भी अगर अब तक भी आप लोग अपनी गाड़ी की सर्विस वगैरह कराने जा रहे हो, अपनी बाइक को लेकर आप लोग कहीं पर जा रहे हो, तो वहां पर आप लोगों को अभी टाइम लगता है उसको रिपेयर करके उनको तुमको देने में। क्यों? क्योंकि सामान ही नहीं आ रहे किसी भी सर्विस सेंटर पर। इसी तरीके से आप लोग देखने को मिलेगा बहुत सारी ऐसी चीजें रही दवाइयों की कंपनी पे दवाई नहीं मिल रही है, ठीक है, भाई साहब बाहर से सप्लाई नहीं आ रही है। तो ये बाहर से जो सप्लाई आती है मैक्सिमम हब जो रहता है इनका चाइना रहता है। तो इसी तरीके से यहाँ पर चाइना से डिसरप्शन होगी सप्लाई, तो दिक्कतें देखने को मिली, तो काफी ज्यादा डिटोरेशन की कंडीशन यहाँ पर बन गई। तो इसके चलते ग्लोबल लेवल पर और ज्यादा माहौल यहाँ पर खराब हुआ। तो कहने का मतलब यहाँ पर यह कि ये एक अलग ही लेवल पर चीजों को लेकर चला गया। तो ये है इससे देखिए, इससे एक सबसे ज्यादा खतरनाक जो चीज लगी मुझे देखने वाली वो थी, जो गरीब था वो तो और ज्यादा गरीब हो गया और जो अमीर था वो और ज्यादा अमीर हो गया। क्यों? क्योंकि अमीर के पास में पैसा होता है और वो जानता है कि कैसे इस टाइम पर यहां पर इसका इस्तेमाल कर कर अपना और ज्यादा बिजनेस बढ़ाना है। तो ऐसी सिचुएशन आप लोगों को देखने को मिली। और मैन और वुमेन को जब आप लोग यहां पर कंपेयर करोगे तो आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा ये कंडीशन निकल कर रही है अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में जब आप लोग बात करते हैं तो यहां पर सिचुएशन आप लोग देखते हैं किस तरीके से सिचुएशन देखने को मिलेगी अगर वुमेन के बारे में बात करें और मैन के बारे में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये यहां पर हर एक देश के जर्मनी, जापान, नॉर्वे सबके बारे में यहां पर बता रखी है और यहां पर आप लोग देखते हैं हर एक कंट्री पर इसका इंपैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से समझ सकते हैं। और अगर आप लोग बात करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट, अगर बात करें एज इंडिया के अंदर में अगर ईज अब ऑफ लॉकडाउन के बारे में आप लोग बात करते हैं 2017 से लेकर अभी अनएम्प्लॉयमेंट यहाँ सबसे ज्यादा यहाँ पर देखिए आप लोग यहाँ पर, ठीक है। तो इतने सारे लोग जो हैं वो यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट का शिकार होते हुए नजर आए यहाँ पर। अगर अब देखोगे यहाँ पर फिर से चीजें थोड़ी नॉर्मल हुई, पर फिर से यहाँ पर चीजें जो है अनएम्प्लॉयमेंट की बढ़ रही हैं, ऐसी बातें यहाँ पर बोली जा रही हैं। यानी कि पैटर्न जो है वो साइन कर्व का चल रहा है, ऐसे कभी ऊपर कभी नीचे। अभी कोई पैटर्न ढंग का नजर आ नहीं रहा है जिसमें हम लोग बोल सकते हैं कि भाई साहब शांति आ गई है, अब अपनी लाइफ को बैठकर हम लोग एंजॉय कर सकते हैं, वो वाला माहौल नहीं देखने को मिल रहा है। तो इसकी वजह से यहां पर दिक्कतें निकल कर आ रही है। इसी के साथ में अगर बात करें यहां पर अगर पर्टिकुलर अपने देश के बारे में कुछ लिखने के लिए आप लोगों से कोई पूछे तो ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा। जॉब लॉस हुई, जी हां बिल्कुल ही। लड़का और लड़की में कंपेयर करें, जी हां बिल्कुल करेंगे। कैसे कैसे हुआ, अगर 100 महिला थी तो उसमें से 12 महिलाओं की जॉब चली गई, पर लेकिन अगर 100 लड़के थे या फिर मतलब एक तरीके से मेल थे उसमें से 7 की गई ओनली, 7.5 की। यानी कि यहां पर भी आप लोगों को 5 4 5 का डिफरेंस देखने को मिलेगा, ठीक है। 5 का अगर मोटे मोटे तौर पर आप लोग लगा लें 7.5 से 12.5, तो यहां पर 5 का डिफरेंस हो गया। यानी कि यहां पर जेंडर गैप ऑलरेडी बढ़ रहा था। यहां पर ऑलरेडी लोग जो हैं वहां पर महिलाओं को ज्यादा जॉब नहीं देते हैं, लोगों को ज्यादा यानी कि एक तरीके से मेल को ज्यादा जॉब मिलती है। अब इसने और ज्यादा माहौल यहां पर खराब कर दिया, ये तो आप लोगों को देखने को मिलेगी। दूसरी जो सबसे ज्यादा खतरनाक चीज यहां पर देखने को मिल रही है वो ये है कि contract without any social security, यानी कि लोग जॉब तो कर रहे हैं पर लेकिन कल को अगर किसी के घर में बीमारी हो जाए, किसी का एक्सीडेंट हो जाए, बच्चों की फीस, उनको कोई भी सोशल सिक्योरिटी नहीं मिली है जो नॉर्मली अगर बात करें गवर्नमेंट जॉब में या फिर कोई एमएनसी में काम करता है तो वहां पर मिलती है। ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। कोड ऑफ वेज के बारे में अगर बात करें 2019 में यहां पर यह पास किया गया, पर लेकिन अब तक इसको स्टैब्लिशमेंट यानी कि इंप्लीमेंट नहीं किया गया कि हाँ ऐसे ऐसे लोगों को जॉब मिलनी चाहिए, ऐसे ऐसे उनको चीजें प्रोवाइड करानी है, वो भी अब तक दिक्कतें देखने को मिल रही है। वेज कमेटी के बारे में अगर आप लोग बात करते हैं 1948 की, यहां पर ये आज तक भी ढंग से मिनिमम वेज इंप्लीमेंट नहीं की गई कि लोगों को कम से कम उनके काम का इतना तो मिलना ही चाहिए पैसा। <clears throat> मान लीजिए घर में रोटी बनाने का काम है, ठीक है, एक लड़का आ रहा है रोटी बनाने के लिए और एक लड़की आ रही है रोटी बनाने के लिए, किसी के घर में काम करने जा रहे हैं। अब लड़की को तो ज्यादा पैसे दिए जा रहे हैं, लड़के को कम पैसे दिए जा रहे हैं, तो ये सही चीजें थोड़ी ना है। लड़की को भी इतने मिलने चाहिए, लड़के को भी इतने मिलने चाहिए। पर लेकिन अगर बाहर कोई काम करना है, बिजनेस का कोई काम है, बाहर कोई काम करना है, कोई डिलीवरी का काम करना है, डिलीवरी कोई एक पर्टिकुलर पर्सन लग रहा है, तो लड़के को ज्यादा पैसे दिए जा रहे हैं, लड़की को कम पैसे दिए जा रहे हैं, तो इक्वल मिलना चाहिए। तो ऐसा आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर, यहाँ पर भी आप लोगों को डिस्पैरिटी यहाँ पर देखने को बेसिकली मिलती है, ठीक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो मुद्दा आप लोगों को देखने को मिलेगा, डायरेक्ट ऑर्गेनाइजेशन से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन भी आप लोगों की यहां पर कवर हो जाएगी जिसको बोलते हैं आईएलओ। और रिसेंटली अभी आप लोगों ने देखा होगा आईएलओ से रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे गए थे। क्यों? क्योंकि 1919 में इसको बनाया गया था और अभी 2019 में इसको पूरे 100 साल कंप्लीट हुए थे, तो मैंने कहा था इसके बारे में जरूर याद रखिएगा। तो यहां पर अभी हम लोग ने देखा ट्रीटी ऑफ वारसाई, तो ये 1919 में साइन की गई। यहां पर बेसिकली जो वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो था, जब यहां पर उसके बारे में बात करते हैं तो उस टाइम पर लीग ऑफ नेशन था। इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं, आज की डेट में जो यूनाइटेड नेशन आप लोगों को देखने को मिलता है ना, ये वर्ल्ड वॉर सेकंड के बाद में बनाया गया। पर लेकिन वर्ल्ड वॉर जो पहला था ना, उससे पहले फिर यहाँ पर बाद में लीग ऑफ नेशन निकल कर आया था दुनिया में शांति बनाए रखने के लिए। पर लेकिन ये भी मुंदे मुंह पड़ा, ये भी ढंग से काम नहीं कर पाया। तो फिर यहाँ पर ये आया। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट कब खत्म हुआ था और वर्ल्ड वॉर सेकंड कब से कब तक हुआ, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। ये ऐसे इवेंट हैं, ऐसे इंसिडेंट हैं जिनके बारे में कम से कम आप लोगों को पता होना चाहिए। अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने दम लगाकर, हिम्मत लगाकर इतना शानदार शानदार काम किया ताकि लोगों में भाईचारा बढ़े, ठीक है, इसी के साथ में सोशल जस्टिस बढ़े, कि 1969 में, 1969 में ये लगा नोबेल प्राइज कमेटी को कि यार इनको तो पीस प्राइज मिलना चाहिए, बड़ा शानदार काम कर रहे हैं, तो उन्होंने इनको नोबेल पीस प्राइज तक दे डाला, ठीक है। और ये एक ऐसी लोती ऑर्गेनाइजेशन है, ये बोला जाता है कि यूएन की एक लोती ऑर्गेनाइजेशन, और ये क्वेश्चन भी बनता है जो तीनों को साथ में लेकर काम करती है, गवर्नमेंट को भी, ठीक है, जो यहां पर इंप्लॉयर है और जो वर्कर है, यानी कि सरकार भी जॉब देने वाला भी और जॉब लेने वाला भी, ये सबके बारे में सोचती है, यानी कि चहुमुखी विकास के बारे में यहां पर ये बात करती है, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करें हेडक्वार्टर इसका जेनेवा स्विट्जरलैंड में देखने को मिलेगा। और बहुत इंपॉर्टेंट दो रिपोर्ट इसके द्वारा पब्लिश की जाती है, एक तो world employment and social outlook, ठीक है, और ग्लोबल वेज रिपोर्ट ये इसके द्वारा यहां पर पब्लिश की जाती है। वर्ल्ड एम्प्लॉयमेंट सोशल आउटलुक और ग्लोबल वेज रिपोर्ट, ये दो मेन रिपोर्ट है जो आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। आगे अगर बात करें स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव के बारे में अगर बात करते हैं तो किस तरीके से स्टैंडर्ड मेंटेन रखना है, fundamental principle right to work के क्या होने चाहिए। आप लोगों को अगर मैं बातें करूं थोड़ी सी, तो आप लोग यहां पर बात करेंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में। तो आप लोगों को यहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में टोटल 17 गोल हैं कि दुनिया को कैसे सुधारना है 2030 तक का। इसमें जो आठवां गोल है यहां पर ये, ये बात करता है डिसेंट वर्क, यानी कि काम करने की जगह अच्छी होनी चाहिए और इकोनॉमिक ग्रोथ होना चाहिए। तो आठवां गोल यहां पर इसके बारे में बात करते हैं। तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन अगर पूछ ले आप लोगों से कौन से गोल के साथ में कनेक्ट है, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, डायरेक्ट आंख बंद कर आप लोग बता सकते हैं। तो यहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए डिसेंट वर्क के बारे में, ठीक है, सोशल प्रोटेक्शन होना चाहिए और ट्राइपार्टिज्म होना चाहिए जिसमें गवर्नमेंट काम देने वाला और काम करने वाला सारे मिलकर काम करें। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसके अलग अलग कोर कन्वेंशन भी हैं जो कि फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करते हैं, जैसे सी ट्वेंटी नाइन अभी फोर्स लेबर कन्वेंशन है 1930 का, Freedom of association and protection of the right to the organisation जो कन्वेंशन होता है, ऑर्गेनाइज जो कन्वेक्शन होता है, उसमें 1949 का है। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कई बार क्वेश्चन ही बन जाते हैं, जैसे इक्वल रेम्यूनरेशन के बारे में बात करें, EPFO की तैयारी करें, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। Right to organise collective bargaining के बारे में बात करें, 1949 का है यहाँ पर ये। अबोलिशन ऑफ द फोर्स, ये याद रखिएगा, फोर्स लेबर, ये काफी इंपॉर्टेंट है, 105वां। डिस्क्रिमिनेशन इंप्लॉयमेंट एंड ऑक्यूपेशन, ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। इसी के साथ में मिनिमम एज, ये कन्विक्शन के बारे में बात की जा रही है 138, और इसी के साथ में ये तो आप लोग इसके ऊपर तो स्टार लगा लेना, ठीक है। 1999 का है, चाइल्ड लेबर को रोकने के बारे में बात करता है, जो कि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में बन जाता है। और UPSC ने आप लोगों से यहीं पर ही क्वेश्चन पूछा, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सी, ये है C one thirty eight, C one thirty eight अभी आप लोग क्या बताएं यहाँ पर, अगर आप लोग देखेंगे यहाँ पर सी वन थर्टी एट के बारे में डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं सी वन थर्टी एट हो गया यहाँ पर क्या, मिनिमम एज, ठीक है। इसी के साथ में 182 क्या हो गया, वर्स फॉर्म ऑफ द, जो यहाँ पर बेसिकली इसके बारे में बातें कर रहा है, ठीक है, तो चाइल्ड लेबर के बारे में, ठीक है। तो आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर, तो दोनों के बारे में आप लोगों को बात कर रखा है 138 और 180, ठीक है। तो इसके बारे में क्वेश्चन पूछा आप लोगों से, तो डायरेक्ट आप लोगों को डाउट नहीं होना चाहिए। आंसर इसका ए आप लोगों के सामने निकल कर आ गया। तो कोई भी डाउट ऐसे नहीं लगना चाहिए आप लोगों को यहाँ पर कि किससे रिलेटेड है, क्योंकि ये काफी ज्यादा न्यूज में भी था यहाँ पर अभी, ठीक है। तो आप लोग इसके बारे में अगर याद रखोगे तो कोई भी माइंड में आप लोगों को क्वेश्चन में डाउट देखने को नहीं मिलेगा। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डायरेक्ट पूछ लें यहाँ पर आप लोगों से, इसके बारे में डिटेल में मैंने अभी आप लोगों को एक्सप्लेन किया। अगर क्वेश्चन कल को आप लोगों का बन जाता है तो आप लोगों के माइंड में कोई भी कंफ्यूजन यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो आंसर क्या है, सारी की सारी जो चीजें हैं वो बिल्कुल सही है यहाँ पर, तो आंसर इसका डी हो गया। अभी मैंने डिस्कस किया आप लोगों से एक एक पॉइंट बिल्कुल, तो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर पॉइंट रहेगा, तो आप लोग चीजों को अच्छे से एंजॉय कर पाओगे, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर बात की जा रही है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को जो यहाँ पर पीस प्राइज कब मिला, तो ये मैंने अभी आप लोगों से डिस्कस किया यहाँ पर, ठीक है। तो आप लोग देखते हैं यहाँ पर जो पीस प्राइज को दिया गया ये 1969 में दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं 1969 में दिया गया। और ये अभी सारे आप लोगों को मैंने बता ही दिए यहाँ पर, ये मैच करने के लिए अगर कोई आ जाता है यहाँ पर तो सारे के सारे यहाँ पर दे रखे आप लोगों को, तो कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो फ्यूचर में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि UPSC ऑलरेडी क्वेश्चन आप लोगों से पूछ चुकी है। तो आंसर यहाँ पर क्या हो गया, आंसर यहाँ पर भी हो गया। तो इनको मैच कर कर आप लोग देख लेना, वैसे आंसर भी यहाँ पर ही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हो। तो आप लोगों के माइंड में एक एक पॉइंट जो है वो क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए और कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो क्या क्या देख लिया हम लोगों ने यहाँ पर, इसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बेसिकली जो रिपोर्ट आई है उसके बारे में पढ़ लिया, कौन से नंबर की रिपोर्ट थी, रसिया एग्रेशन, वो सारी चीजों की वजह से दिक्कत रही कि हाईलाइट क्या है। इसी के साथ में कौन कौन से जो बेसिकली रिपोर्ट की हाईलाइट और देखने को मिलेगी, इंडिया का क्या रोल रहा है यहाँ पर, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बेसिक चीजें देख ली, कौन कौन से इसके यहाँ पर कन्वेंशन है उसके बारे में मैंने आप लोगों से बातें कर ली, कौन कौन से यहाँ पर बेसिकली क्वेश्चन बने हैं और कुछ आप लोगों के लिए स्पेशल क्वेश्चन भी बनाए गए वो सारे हम लोगों ने देख लिए, ठीक है। तो कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए, फीडबैक जरूर दिया करो, वीडियो को लाइक या डिसलाइक कर कर आप लोग बता सकते हो, या फिर अगर आप लोगों को लगता है कि कुछ भी इसके अंदर चेंज करना है कि हाँ ये गलती है इसको चेंज करिए, तो वो भी आप लोग बता सकते हो। आई होप कि इसको लेकर आप लोगों के माइंड में क्लैरिटी आई होगी। ओके, आगे बढ़ते हैं। ये जो आर्टिकल है Indian Express से लिया गया है, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, डिटेल में डिस्कस करूंगा, कई सारी बातें आप लोगों के माइंड में यहाँ पर क्लियर होंगी और यहाँ पर अभी भी और भी कई सारी बातें निकलकर सामने आ रही हैं, उसके बारे में बैकग्राउंड की इंफॉर्मेशन बताऊंगा।
UPSC prelims GS paper one जो आर्ट एंड कल्चर वाला जो पार्ट है उससे आप लोग यहाँ पर कनेक्ट कर कर देख सकते हैं। अभी आप लोगों को सबको पता है ज्ञानवापी मस्जिद में क्या चल रहा है। सेम पैटर्न में यहाँ पर अभी जो कोर्ट के अंदर प्ली जा रही है उसको देखकर ये बोला जा रहा है कि जो कुतुब मीनार है उसको भी बेसिकली प्लेस ऑफ वर्शिप के अंदर न डालकर एक तरीके से एक तरीके से बोला गया कुतुब मीनार जो है not a place of worship, यानी कि एक प्लेस ऑफ वर्शिप नहीं है यहाँ पर। तो ये बोला गया किसके द्वारा, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। क्यों? क्योंकि कुछ लोगों ने ये बोला था कि हिंदू और जैन टेम्पल जो है बेसिकली वो रिस्टोर किए जाए कुतुब मीनार का जो प्रीमाइस है उसके अंदर में। कुतुब मीनार आप लोग जानते हैं, आप लोग दिल्ली में गए होंगे, कुतुब मीनार आप लोगों ने देखी होगी। पूरा कुतुब मीनार का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा आप लोगों को दिखाई देगा। यहाँ पर ये पिलर है जो काफी इंपॉर्टेंट है, इसे क्वेश्चन में पूछा गया है। ये आयरन पिलर आप लोगों को देखने को मिलता है। ये इतने पुराना पिलर है, यहाँ पर आयरन का पिलर है। तो ये माना जाता है कि उस टाइम पर मेटलर्जी, मेटलर्जी मतलब धातु बनाने की जो साइंस थी वो ऐसी हुआ करती थी कि आज की डेट में भी इस पे जंग नहीं लगा है, और आज की डेट में अगर आप लोग कुछ भी प्रोडक्ट बना लो जरा सी देर में उस पर जंग लग जाते हैं, वो बर्बाद हो जाती है। तो ये काफी पुरानी जो बातें हैं यहाँ पर, ये सारी बातें जब अगर इस तरीके से डायरेक्ट आती हैं न्यूज में तो बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में क्वेश्चन आप लोगों से बन जाता है। तो अभी मुद्दा ये, जैसे ही कोर्ट में गए तो कोर्ट में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा बोला गया कि भाई साहब यहाँ ये प्लेस ऑफ वर्शिप की कैटेगरी में नहीं आता है, तो यहाँ पर कोई भी ऐसा रिस्टोरेशन का काम नहीं चलेगा। और सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर यह है, आज की डेट में जो कुतुब मीनार है वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का भी पार्ट है, जो कि 1993 में यहाँ पर डाला गया था। अगर कोई भी स्टेटस ऐसा हम लोग यहाँ पर चेंज करते हैं अपने किसी भी ऐसे मॉन्यूमेंट के अंदर में जो कि इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया जाता है, तो ये एक बहुत ही बड़ा इशू बनता है। और अगर यहाँ पर ये इंटरनेशनल लेवल का दर्जा छिन गया तो फिर काफी सारा यहाँ पर फायदा होता है। अगर इंटरनेशनल लेवल पर जो यहाँ पर रिकॉग्नाइज किया जाता है, मेंटेन रखने के लिए उसको पैसा भी मिलता है, इंटरनेशनल लेवल से यहाँ पर टूरिस्ट भी देखने के लिए आते हैं कि अच्छा ये कौन सी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, तो ये एक काफी इंपॉर्टेंट रहता है। तो वो सारे नुकसान हम लोग को देखने पड़ेंगे। पर लेकिन लोग क्यों कह रहे हैं इसके अंदर हम लोग को पूजा करनी है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कुछ ऐसी चीजें स्ट्रक्चर आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि मुस्लिम कम्युनिटी के रिलीजन से रिलेटेड यहाँ पर नहीं है, ये हिंदू रिलीजन से रिलेटेड है। यानी कि ये माना जाता है कि जहां जहां पर भी आज के डेट में जो भी मॉस्क वगैरह या फिर जो भी यहाँ पर स्ट्रक्चर वगैरह बनाई गई है मुगलों के द्वारा या फिर दिल्ली सल्तनत के द्वारा, तो कोई ना कोई टेम्पल वगैरह कोई स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय करके बनाया गया, क्योंकि उस पर आसान रहता है चीजें। आप लोग खुद देखिए, दो प्रोजेक्ट के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, एक को बोलते हैं ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट और एक को बोलते हैं brown field project. Green field project क्या होता है, एक प्रॉपर जमीन आप लोग खरीदो, उस जमीन में आप लोग पूरी स्ट्रक्चर तैयार करो, पूरा ढांचा तैयार करो और फिर वहां पर उस पर आप लोग अपना जो है जो काम धंधा आप लोग देखो। यानी कि एयरपोर्ट बनाना है, एयरपोर्ट के लिए पूरी जमीन खरीदी, फिर वहां पर मेंटेन किया सारी चीजें आराम से, फिर यहाँ पर पूरी स्ट्रक्चर तैयार करी। पर लेकिन सोचो अगर ऐसी जगह एयरपोर्ट बनाना है जहां पर पहले से ऑलरेडी हवाई पट्टी है, बस आसपास में स्ट्रक्चर तैयार करके आप लोगों को थोड़ा सा उसको डेवलप करना है, तो ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर अगर बोला जाए जो भी काम किया गया ऑलरेडी स्ट्रक्चर थी उनके ऊपर इन्होंने काम करना स्टार्ट किया और अपने अपने जो भी इनको लगे उस टाइम पर जो चीजें इनके द्वारा बनाई गई तो उन्होंने तोड़ तोड़ कर उसको बनाना स्टार्ट कर दिया। तो हमारी कंट्री का अगर हिस्ट्री आप लोग उठाकर देखोगे तो दिल्ली सल्तनत के बाद में फिर आप लोगों को मुगल साम्राज्य देखने को मिला। तो ये दोनों मुस्लिम रूलर थे बेसिकली, जो कि एक तरीके से इंडिया के अंदर आए और ये ऐसे नहीं कि यहाँ से लूट लूट कर ले जा रहे थे, इन्होंने इंडिया को अपना घर बनाया और यहाँ पर रहने लगे। पर हाँ यह है कि जिस सोसाइटी में रह रहे हैं अगर वहां पर रहेंगे तो फिर अपना भी कुछ ना कुछ यहाँ पर ये कॉन्ट्रीब्यूशन देंगे। तो जो भी कॉन्ट्रीब्यूशन है कल्चर को लेकर या फिर कुछ ऐसी चीजें अच्छी, देखिए हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, कुछ अच्छी चीजें होती हैं, कुछ बुरी चीजें होती हैं। तो कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि यहाँ पर अच्छी भी लेके आए, कुछ ऐसी चीजें जो बुरी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, जैसे टेम्पल वगैरह का डिस्ट्रॉय कर दिया, ठीक है। वरना आज की डेट में अगर बात करें, आप लोग देख सकते हैं जैसे ही मुगल साम्राज्य का विघटन हुआ तुरंत अंग्रेजों ने हमारे ऊपर कंट्रोल कर लिया। और अंग्रेज से बढ़िया तो यार मुगल थे। अगर आप लोगों को दोनों कंपेयर करने के लिए बोल दिया जाए, वो अपने देश को यानी कि हमारे देश में जब यहाँ पर मुगल आए थे, उन्होंने बाकायदा आकर यहाँ पर डेवलपमेंट किए, अपना घर बनाए यहाँ पर एक तरीके से, और यहाँ पर रहे, पूरे प्रोस्पेरिटी रही उस टाइम पर मुगल साम्राज्य के टाइम पर। देख सकते हैं जैसे जैसे स्ट्रक्चर आज के डेट में तैयार की गई है, सारी चीजें जो यहाँ पर देखने को मिलती है। वो अलग बात है कि हिंदू मुस्लिम वाला वो एक रवैया अगर साइड में हम लोग रख दे थोड़ी देर के लिए, पर लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने तो बिल्कुल लूटपाट मचा डाली, बिल्कुल बुरी तरह, अंग्रेजों ने तो बिल्कुल बर्बाद कर डाला। तो अंग्रेजों को इसलिए मुगल के साथ में और दिल्ली सल्तनत के साथ में कंपेयर नहीं किया जाता है, और हिस्ट्री में भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसमें थोड़ा सा आप लोग क्लैरिटी करके चलिएगा माइंड में, तो इस तरीके से आप लोग समझ सकते हैं। तो उस टाइम पर जो भी यहां पर ये चीजें की गई, तो जब यहां पर कोर्ट में ये केस पहुंच रहा है तो इसमें आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ जो इंडिया है वो बात सबमिट कर रहा है और बोला है कि जो कुतुब मीनार का जो कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर वो प्लेस ऑफ वर्शिप नहीं है यहाँ पर, और ये पहले ही नोटिफाई किया गया था यहाँ पर प्रोटेक्टेड मोन्यूमेंट की कैटेगरी में इसको डाला गया है। तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर कोई भी जो है पूजा आराधना अर्चना यहाँ पर नहीं होगी। तो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा एक्सप्लेन भी किया गया कि जब यहां पर इसको प्रोटेक्शन के अंडर में लाया गया तो यहां पर ये बोला गया कि अब यहां पर जो है कोई भी ऐसी चीजें नहीं होंगी कि आप लोग यहां पर क्या करें, रिलीजियस कनेक्टिविटी के साथ में आप लोग इसको कर कर देखें। क्योंकि जब यहां पर मोन्यूमेंट को हम लोग एक कैटेगरी में रखते हैं यहां पर इस तरीके से, इसके बारे में भी आप लोगों से बात करूंगा, तो उससे क्या होता है, उससे फिर आप लोगों को ये देखने को मिलता है कि एक धरोहर की तरीके से उसको देखने लगते हैं, ना कि रिलीजियस का कनेक्शन उसके साथ में देखने को मिलता है। ओरिजिनली क्या बोला जाता है, ये क्लेम किया जा रहा है कि 27 टेम्पल को तोड़कर यहां पर जो यहां पर ये बेसिकली कुतुब मीनार का जो कॉम्प्लेक्स है ये बनाया गया यहां पर, ठीक है। तो इसको बेसिकली कुत उल इस्लाम जो मॉस्क है यहाँ पर बेसिकली वो आप लोगों को देखने को मिली। तो ये एक तरीके से ये 27 टेम्पल को डिस्ट्रॉय करके यहाँ पर बनाया गया। पर लेकिन इस तरीके से अगर हम लोग इस स्ट्रक्चर को देखेंगे तो आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में एक कानून लेकर आया गया 1991 में, और क्यों? क्योंकि उस टाइम पर बाबरी मस्जिद ने पूरे देश में हंगामा मचा रखा था कि वो उसकी वजह से हिंदू और मुस्लिम में तनातनी हो गई थी बहुत ज्यादा। तो ये लगा गवर्नमेंट को कि कोई ना कोई ऐसा कानून बना देना चाहिए अब उस कानून के हिसाब से कि जहां पर जो टेम्पल है वो टेम्पल वहीं पर रहेगा, जहां पर जो मस्जिद है वो मस्जिद वहीं पर रहेगी, अकल को चलकर कोई भी इसके अंदर चेंज नहीं करेगा, जो ऑलरेडी है वो वहीं पर ही रहेगा। क्योंकि अगर इस तरीके से अगर चेंज करने लगेंगे तो फिर पूरे देश में बहुत सारे लोगों की जान जा सकती है, क्योंकि रिलीजन के नाम पर कई सारे लोगों की जान ऑलरेडी जाती है जरा सी देर में। तो लोगों के बीच में शांति बनाए रखने के लिए यहाँ पर यह कानून लेकर आया गया, पर बाबरी मस्जिद को इससे बाहर रखा गया। आप लोग बोलोगे क्यों? वो इसलिए क्योंकि ऑलरेडी वो केस जो था वो कोर्ट में पहुंच चुका था, वरना उसको भी इसके अंदर डाल लेते कि हाँ उसको भी बेसिकली अदर, अदर, उसको भी अलग से रखो, ठीक है।
अभी यहां पर जो कुतुब मीनार है, अब एक एक पॉइंट आप लोग कंफ्यूजन में मत आइएगा, जो प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट है ये बेसिकली आप लोगों को अलग देखने को मिलेगा। इसी के साथ में एक और कानून है हमारे देश में, इसको बोलते हैं ancient monument archaeological site and remains, जिसको AMASR बोलते हैं, एक्ट 1958 का। यानी कि जो भी हमारे देश में पुरानी चीजें हैं, स्ट्रक्चर हैं, या तो मंदिर है या फिर मस्जिद है या फिर ऐसी है कि उनको हम लोग रिलीजन के साथ में कनेक्ट करके नहीं देखते। आप लोग खुद सोचो, आज की डेट में अगर आप लोग बेसिकली लाल किले पर घूमने जाते हो या कुतुब मीनार में घूमने जाते हो, आप लोग ऐसे सोचते हो कि किसी मुस्लिम कम्युनिटी का कोई एक स्ट्रक्चर घूमने आ रहे हैं, नहीं ना। आप लोग ऐसे सोचते हैं यार हमारे देश में एक स्ट्रक्चर है, उसको घूम के आना, देखते हैं कैसी बनी है, उसके बारे में देखते हैं जाकर। ठीक बताना आप लोगों के माइंड में क्या चलता है। मैं किसी चीज के ऊपर कमेंट नहीं कर रहा हूं, मैं आप लोगों से जानना चाह रहा हूं कि आप लोगों के मन में क्या आता है। आप लोग ये जाते हैं कि यार कुतुब मीनार में लाल किले में जा रहे हैं, वहां तो मुस्लिम ने बनाया, उसको देखने जाते हैं, अच्छा मुस्लिमों का स्ट्रक्चर है वो, ऐसा कुछ लगता है क्या? ऐसा लगता है कि देश का लाल किला है, देश का है, देश की कुतुब मीनार है। तो इसमें से रिलीजियस का जो एंगल है ना वो हटा दिया जाता है जब यहाँ पर ये आर्कियोलॉजिकल साइट्स और रिमेन की कैटेगरी में आते हैं यहाँ पर ये, तो ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर पहले वाले में बेसिकली वर्शिप की बात की जा रही है रिलीजन के बारे में, और यहाँ पर तो दोनों में कंफ्यूजन नहीं रखना है आप लोगों को, ये काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। अभी यहां पर अगर बात करते हैं तो यहां पर कुतुब मीनार के बारे में थोड़ी बातें अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो कुतुब मीनार का जो मतलब है, अगर आप लोगों से कोई कल को पूछ ले क्यों बनाई गई थी भाई साहब, तो राजपूत के ऊपर एक विक्ट्री यहां पर हुई थी, बेसिकली राजपूतों को हराया गया था जब यहां पर दिल्ली की विक्ट्री हुई थी, यहां पर जो यहां पर दिल्ली जीती गई थी, तो उस टाइम पर कुतुब मीनार यहां पर बनाया गया था और इसीलिए यहां पर कुतुब का मतलब होता है विक्ट्री, ठीक है। तो याद रखिएगा कि राजपूत रूरल को हराया गया, यहां पर जो राजपूत राजा हुआ करते थे, ये थर्टीन सेंचुरी में, और पांच स्टोरी यहां पर ये बिल्डिंग तैयार की गई जो कि कुतुब मीनार आप लोगों को देखने को मिल रही है। और कुतुब उल इस्लाम मॉस्क है यहां पर, इसके पास में ये माना जाता है, एक टर्म यूज किया गया यहां पर जिसको आप लोग म्यूजियम्स बोल सकते हैं। ये क्या है, इसका मतलब ये है कि कुतुब मीनार आखिर क्यों बनाई गई है, ये इसलिए बनाई गई ताकि वहां पर चढ़कर जो है आवाज लगाई जा सके इस मॉस्क में प्रेयर करने के लिए कि आओ भाई साहब यहां पर प्रेयर कर लो, यहां पर नमाज जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो इसलिए यहां पर ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। और इसके अंदर ये सेवन मीटर का आयरन पिलर भी आप लोगों को देखने को मिलता है जो मॉस्क के अंदर यहां पर रखा होता है। इसके बारे में कभी बाद में बताऊंगा, वैसे आप लोग इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेना कि ये आयरन पिलर की हिस्ट्री है क्या है यहाँ पर, इसके बारे में आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीजें जानने को मिलेगी। ये कहां पर है ये याद रखिएगा, अलाही दरवाजा जो गेट है वहां पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एक मास्टरपीस है यहाँ पर जो कि इंडो मुस्लिम जो बेसिकली इनका एक मिक्सचर माना जाता है यहाँ पर ये, ठीक है। इसी के साथ में जो ये पूछा जाता है कई बार क्वेश्चन कि कुतुब मीनार जो है भाई साहब किसके द्वारा बनाई गई, किसके द्वारा कंप्लीट की गई, किसके द्वारा मरम्मत की गई, ऐसे क्वेश्चन ऑलरेडी कई आप लोग एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अभी इस तरीके से बता दूंगा कि एक तरीके से आप लोग इसको हमेशा याद रखोगे, कभी भूलोगे नहीं। पिछहत्तर साल तो इसको बनाने में लगे, पहला तो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये याद रखेगा। पर लेकिन जब पिछहत्तर साल बनाने में लगे, आप लोग सोच सकते हैं कि क्या कोई इंसान जो है, अगर मान लीजिए आज के डेट में आप लोग राजा बन जाते हैं और आप लोगों की एज जो है वो पच्चीस से तीस साल के बीच में है, ठीक है, और आप लोग जो राजा बन गए तो ये पिछहत्तर साल इसको बनाने में लगे, तो सौ साल कोई जी रहा है क्या नॉर्मली? नहीं जी रहा है ना। तो इसका मतलब दो तीन इंसानों ने मिलकर बनाया होगा। जी हाँ बिल्कुल सही है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा लगा कि यार कुछ स्टार्ट करना चाहिए, तो इसने स्टार्ट किया इसको, और फिर आगे चलकर इस इल्तुतमिश ने इसको कंप्लीट किया। और इसके बाद में फिर यहां पर मोहम्मद बिन तुगलक, जिसको पढ़ा लिखा बेवकूफ बोलते हैं, इसके द्वारा इसको रिपेयर किया गया और फिरोज शाह तुगलक के द्वारा इसको रिपेयर किया गया। आप लोग बोलेंगे यहाँ पर इसको पढ़ा लिखा बेवकूफ क्यों बोलते हैं? देखिए जब भी कोई इंसान ना अपने टाइम पे जहां पर वो है, या तो उसके बहुत आगे की बातें करने लगे या फिर बहुत पीछे की बातें करने लगे, तो उसको पढ़ा लिखा बेवकूफ बोलेंगे। यानी कि आज के टाइम पर अगर कोई बोले कि सती प्रथा होनी चाहिए तो बोलेंगे दिमाग खराब हो गया क्या, लोग मंगल पर चले गए और चांद पर चले गए, तुम सती प्रथा के बारे में बातें कर रहे हो। अगर कोई बोलने लगे कुछ ऐसी बातें बताने लगे जैसे कि इलोन मस्क कह रहा है कि मंगल पर जाकर लोग रहेंगे, किसका दिमाग खराब हो गया, ठीक है। तो कुतुबुद्दीन तो मोहम्मद बिन तुगलक ने कुछ ऐसे ही काम किया था। वो क्या कर रहा था उस टाइम पर, कुछ ऐसे ऐसे स्टेप उसके द्वारा उठाए गए जो लोगों की समझ में नहीं आए, इसलिए इसको पढ़ा लिखा बेवकूफ बोल दिया, वरना सबसे पढ़ा लिखा ये राजा था। पर लेकिन गलत टाइम पर गलत डिसीजन भी लेना किसी पढ़े लिखे इंसान को भी बेवकूफ साबित कर देता है, ये हिस्ट्री सिखाती है। इसीलिए अगर आप लोगों का हिस्ट्री ऑप्शनल सब्जेक्ट है तो आप लोगों ने देखा होगा दो इंसानों के बारे में कंपेयर करके पढ़ाया जाता है। एक साइड में बोलते हैं अकबर को, एक साइड में बोलते हैं मोहम्मद बिन तुगलक को। तो बोलते हैं कि बिना पढ़ा लिखा इंसान कैसे अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है और एक पढ़ा लिखा इंसान भी कैसे एडमिनिस्ट्रेशन को बर्बाद कर सकता है। तो एजुकेशन का कोई मतलब नहीं है, अंडरस्टैंडिंग का मतलब है कि चीजें समझ में आनी चाहिए। तो ये बातें आप लोगों को यहां से सीखने को मिलेगी। तो कोई कंफ्यूजन इसको लेकर आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। डायरेक्ट क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में बन जाते हैं यहाँ से भी, ठीक है। तो ये इसके बारे में, और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट इसको बना ही दिया गया, वो मैंने आप लोगों को बता ही दिया, इसमें कोई भी आप लोगों को डाउट नहीं होना चाहिए। कुछ और बातें, हालांकि ये तो आप लोगों को कई बार बता ही चुका हूं मैं, आगे भी बताएंगे कुछ बातें। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में कोई आप लोगों से पूछ ले, हजारों बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है किसके द्वारा बनाया गया, अंग्रेजों के द्वारा 1861 में बनाया गया और अलेक्जेंडर कनिंघम इसके पहले जो एक तरीके से डायरेक्टर जनरल थे फर्स्ट, ठीक है, और इन्हीं के द्वारा इसको बनाया गया था। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर में आता है आज की डेट में भी, और दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी जो एक्स्ट्रा बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा, आप लोगों से डिस्कस करूंगा यहाँ पर दो चीजें, ये दो चीजें क्लियर सुनिएगा। एक तो है प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बारे में और दूसरा यहाँ पर ancient monument archaeological site and remains act के बारे में, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया उसका एक्सप्लेनेशन है, उदाहरण के साथ में क्या क्या छूट दे रखी है वो सारी बातें आप लोगों को क्लियर कर देता हूं। आगे से आज के बाद में कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में इसको लेकर नहीं होगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या निकल कर आ रही है, अगर ancient monument and archaeological site remain act के बारे में बात करते हैं तो ये एक्ट, ये कानून जो है ये बोलता है कि अब तक हमारे देश में जहां पर मस्जिद है वहां पर मस्जिद बन चुके हैं, जहां पर बेसिकली, एक सेकेंड, ये पहले वाला डिस्कस करो पहले क्योंकि ये चल रहा है, ठीक है। तो ये प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट ये बोलता है जहां पर आप लोगों का मस्जिद बन चुका है मस्जिद है, जहां पर मंदिर बन चुका है मंदिर है, तो इसके चलते यहां पर आप लोगों को उसका रिलीजियस कैरेक्टर जो है वो मेंटेन करके रखना है, ठीक है। तो यहां पर राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद वाला जो केस था उसको छूट दे दी गई, क्यों? क्योंकि उस टाइम पर ये एक्ट नहीं आया था, ठीक है। तो ये देखता है इस तरीके से जिसका सेक्शन 3 है वो क्या बोलता है, वो बोलता है कि एक तरीके से अगर कोई कन्वर्ट करने की कोशिश करता है किसी किसी इस तरीके की चीजों को, ठीक है, तो उसके ऊपर ये बैन लगाता है, ठीक है। कभी आप लोग ऐसी चीजें करें तो डिफरेंट रिलीजियस जो डिनोमिनेशन की बातें रहती है ना, तो जो भी वहां पर है ऑलरेडी वहां पर उसको देखने को मिलेगा, उसमें कोई चेंज आप लोगों को नहीं करना है। अगर यहां पर कोई भी इस तरीके का कोई बेसिकली कोर्ट के अंदर जो सूट फाइल किया जाएगा तो रिगार्डिंग कोई भी ऐसा करेक्टर अगर कोई चेंज करने की कोशिश करे तो ही उसी को लेकर सूट फाइल कर सकते हैं। यानी कि मान लीजिए कोई डिस्प्यूट चल रहा है, ठीक है, कोई डिस्प्यूट चल रहा है तो उसको लेकर आप लोग काम कर सकते हैं, पर लेकिन अगर कोई डिस्प्यूट नहीं चल रहा है तो वो ऐसा ही कैरेक्टर रहने वाला है और उसके कैरेक्टर को भी चेंज करने के लिए यहाँ पर मना किया गया, कैरेक्टर को भी चेंज नहीं करना है और स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो मेंटेन रखेगा। और ये पंद्रह अगस्त 1947 से बेसिकली लागू हो जाता है कि यहाँ पर देखिए बनाया तो गया था 1991 में, पर लेकिन ये बोलता है कि 1947 से अगर कोई यहाँ पर चीज चली आ रही है उसके ऊपर ये इंप्लीमेंट किया जाएगा कि आप लोग उसके कैरेक्टर में चेंज नहीं करोगे। और यही स्टेट को बोला गया कि आप लोगों को प्रोटेक्ट करना है फेथ देश के अंदर में, क्योंकि सेक्युलर फीचर है हमारा, हम लोग दूसरे के एक दूसरे के धर्म को प्रोटेक्ट करते हैं, उसके अंदर इंटरफेयर नहीं करते हैं। और बेसिक फीचर है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, तो बेसिक स्ट्रक्चर का भी ध्यान आप लोगों को रखना है। तो ये बातें हैं। एग्जेम्पशन क्या था, तो एग्जेम्पशन यहाँ पर दिया गया बेसिकली अभी मैंने आप लोगों को बताया, तो यहाँ पर ये बेसिकली एग्जेम्पशन दिया गया अयोध्या वाला, क्योंकि पहले से चला हुआ आ रहा था। अभी यहाँ पर यह बोला गया कि कोई भी प्लेस ऑफ वर्शिप जो है एंशियंट या हिस्टोरिकल जो कोई मोन्यूमेंट है, आर्कियोलॉजिकल साइट जो है, तो प्लेस ऑफ वर्शिप तो यहां पर आ गया। अभी यहां पर अगर बात करें, एक ये हो गया एक्ट, इसके अंदर अगर कोई आ गया तो अलग अलग दोनों अपने हिसाब से चीजों को लेकर चलेंगे। जैसे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने एक मिनट में बोल दिया कि कुतुब मीनार के अंदर में आप लोग पूजा आराधना नहीं करोगे, वो यहां पर इस कैटेगरी में नहीं आता है, तो इस तरीके से बोला गया। अगर फिर भी कोई हरकतें करता हुआ पाया जाता है तो यहां पर सेक्शन छठा इसका ये बोलता है कि तीन साल की सजा और फाइन लगा दो अगर कोई ऐसी हरकतें करता है, कोई कन्वर्जन की या कोई ऐसी कोई हरकतें करता है तो। यानी कि ये अगर यहां पर इसके अंदर भी कोई ऐसी काम करने की कोशिश करता है तो उसको रोकना है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यहां पर ये काफी ज्यादा न्यूज में भी है और बोलता है कि इससे शांति मेंटेन करके रखनी है। रीजन क्या है, अगर कोई भी यहां पर मोन्यूमेंट है, ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया इसको मेंटेन करेगा। और याद होगा अभी उड़ीसा के अंदर में जो पुरी वाला एरिया है, जगन्नाथ टेम्पल के आसपास में जो स्ट्रक्चर को छेड़खानी की जा रही थी, उसके चलते ये काफी ज्यादा न्यूज में आया था। ये बोलता है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया अगर 100 मीटर में कोई भी आप लोग कंस्ट्रक्शन नहीं करोगे, अगर कोई आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा मोन्यूमेंट को यहां पर एक तरीके से उसको इसके अंदर में एक इंक्लूड किया गया है कि हाँ हम लोग इसको बेसिकली मेंटेन रखेंगे, प्रिजर्व करेंगे, नेशनल इंपॉर्टेंस का है ये, ये बोलता है। तो यहां पर कोई भी 100 मीटर के अंदर में इसके अंदर उल्टी सीधी हरकतें नहीं करेगा। अगर करना भी है 100 मीटर के बाद में तो भी आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया फिर सेंट्रल गवर्नमेंट आप लोग बोल सकते हो वो रेगुलेटेड एरिया में आएगा और परमिशन लेगी। तो अभी उड़ीसा गवर्नमेंट और यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया लड़ रहे थे आपस में, वो बोलते हैं हमने परमिशन ली, एनओसी ली, यानी कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लिया जो जगन्नाथपुरी टेम्पल के आसपास में टॉयलेट वगैरह वो सारी स्ट्रक्चर तैयार करने के लिए, पर लेकिन ये बोलता है कि कोई परमिशन नहीं ली और खुदाई भी की उसके आसपास में, तो ये दिक्कतें निकल कर आती है। तो ताजमहल हो गया, अजंता की केव हो गया, इसी के साथ में ग्रेट स्तूपा जो सांची के स्तूप हो गए, सन टेम्पल कोणार्क, ये सारी चीजें इसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगी जो कि इसके थ्रू प्रोटेक्ट की जाती है। तो ये चीजें हैं जो कि आप लोग समझिएगा। तो दो कानून आप लोगों को बता दिए, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। बाकी आप लोगों को पता ही है देश के अंदर में 40 यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। रिसेंटली अभी कौन सी वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी वो आप लोग बताइए, ठीक है। राजपूत डायनेस्टी यहां पर दे रखी है, तुर्किस दे रखी है, इसी के साथ में खिलजी, तुगलक, इसी के साथ में आप लोग यहां पर सैयद और लोधी। तो एक थोड़ा सा एक आप लोगों के लिए स्लाइड डाल दी गई है, अगर रिवीजन आप लोगों को करना है तो सारी एक इकट्ठी आप लोगों के सामने यहां पर हो गई, ताकि आप लोग फटाफट इनको देख सके और कोई भी माइंड में आप लोगों की दिक्कत देखने को नहीं मिले, ठीक है।
तो इसके बारे में हल्का से देखिएगा। अब क्वेश्चन आप लोगों के सामने, जैसे कि अगर बात की जाए, एक एक क्वेश्चन आप लोगों से डिस्कस करूंगा, कोई माइंड में आप लोगों के डाउट नहीं होना चाहिए। जैसे कुतुब मीनार के बारे में 5 स्टोरी की बिल्डिंग है ये बोला गया यहाँ पर। इसी के साथ में यहाँ पर ये बनाई गई बेसिकली एक तरीके से राजपूत रूलर को हराकर, तो उसके एक तरीके से माना गया कि हाँ ये इस तरीके से कि हाँ जीत की निशानी है। कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा स्टार्ट की गई और फिनिश की गई इल्तुतमिश के द्वारा। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? ए में बोला गया 1 एंड 2, बी बोला गया 2 एंड 3, सी बोला गया 1 एंड 3, डी बोला गया ऑल ऑफ द अबव. तो सही आंसर क्या लगाएंगे आप अगर आप लोगों से पूछा जाए तो ध्यान से आप लोग इसका आंसर दीजिए। तो यहां पर सही है कि सारी की सारी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, तो आंसर इसका डी हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का खिताब इसको कब दिया गया? तो मैंने अभी बताया 1993 में। तो डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसे पूछ ले जाते हैं और डायरेक्ट मैच करने के लिए भी आ जाते हैं कि कई सारी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट दे देंगे और बोलेंगे मैच करके बताओ कि कब इसको ये दर्जा दिया गया। तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में इसको लेकर नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करें, जो यहाँ पर बात की जा रही है रूलर ऑफ दिल्ली सल्तनत, तो यहाँ पर बात की जा रही है बेसिकली इनके बारे में, ये कौन कौन से हैं, किसके द्वारा ये सक्सीड किया गया। तो ये जो अभी ये मैंने बताया यहाँ पर, तो यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों को देखने को मिलेगा कि पहले कौन था फिर कौन था, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप लोग इसलिए बोला था मैंने, इसको देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर रजिया ने जो है यहाँ पर बेसिकली जो जो यहाँ पर शुजाउद्दीन था उसके उसके बाद में फिर यहाँ पर रजिया आई, ठीक है। फिरोज शाह तुगलक जो है गयासुद्दीन तुगलक, इसी के साथ में बात की जा रही है जलालुद्दीन खिलजी, ये है अलाउद्दीन खिलजी। तो आंसर यहाँ पर सी है 1 एंड 3। बाकी आप लोग यहाँ पर एक बार इसको देख लेना, इसलिए यहाँ पर ये स्लाइड आप लोगों के लिए दी गई है। सारी चीजें यहाँ पर इसमें लिखी हुई है, एक एक पॉइंट, कौन कौन सी डायनेस्टी के बाद में कौन कौन सा स्टार्ट हुआ। तो ये एक अच्छा एक आप लोगों के पास में रिवीजन का साधन है और एनसीईआरटी से डायरेक्ट उठाया गया है, ठीक है। तो इसको आप लोग एक बार को नजर मारकर जरूर देखिएगा, ओके। ऐसे करनी है पढ़ाई, कोई भी आप लोगों के माइंड में डाउट नहीं होना चाहिए। एक पूरा आर्टिकल कवर करने के बाद में उससे देखो क्या क्या क्वेश्चन फ्रेम हो सकते हैं। कुछ तो आप लोगों के सामने क्वेश्चन दिए जाते हैं, बाकी अगर आप लोगों को भी लगे कोई क्वेश्चन ऐसा है कि फ्रेम किया जा सकता है यहाँ से, तो आप लोग खुद भी सोच सकते हैं अपने माइंड में, एग्जामिनर के तरीके से सोचना स्टार्ट करो, आप लोग लंबे समय तक चीजों को याद भी रख पाओगे, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें होती हैं, कोई भी डाउट आप लोगों के माइंड में इसको लेकर नहीं होना चाहिए। इंपॉर्टेंट आर्टिकल यहाँ पर इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में बात की जा रही है। अभी हमारे देश में इंटर स्टेट काउंसिल जो है उनको रिकॉन्स्टिट्यूट यहाँ पर किया जा रहा है। क्या क्या मुद्दा है डिटेल में समझेंगे, कोई डाउट आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। UPSC prelim GS paper 2 polity का जो सेक्शन है उसके साथ में आप लोग इसको कवर करके देख सकते हैं। और पहले क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोगों के माइंड में फिर कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। सबसे पहले बात की जा रही है इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में, क्वेश्चन कैसे बनेगा, तो आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो देखिए फिर आर्टिकल भी समझ में अच्छे से आप लोगों के आएगा। बात की जा रही है इंटर स्टेट काउंसिल, तो आर्टिकल 263 डील करता है इंटर स्टेट काउंसिल के साथ में, स्टेब्लिश की गई है सरकार या कमीशन की रिकमेंडेशन के बाद में। कौन सी स्टेटमेंट सही है? ए में बोला गया है 1 ओनली, बी में बोला गया 2 ओनली, सी में बोला गया बोथ 1 एंड 2, डी में बोला गया all of the above. Attempt कीजिए। इसी के साथ में बात की जा रही है स्टैंडिंग कमेटी ऑफ इंटरनेशनल जो सॉरी इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में, तो 1996 में इसको सेटअप किया गया और जो फंक्शन करती है यहाँ पर ये, तो उसके बारे में लिखा गया है यहाँ पर। तो कमेटी जो है यहाँ पर ये फंक्शन करती है कंसर्न एक तरीके से नहीं, एक जो मिलकर काम कैसे करना है, सेंटर स्टेट के बीच में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोऑर्डिनेशन करना है, उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तीसरा बोला गया प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं वो चेयरमैन होते हैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर काउंसिल के। तो कौन सी जो, जो कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट है ये आप लोग यहाँ पर बताना है, तो सही आंसर आप लोग बताइए।
इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, क्वेश्चन बन जाए तो कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। अभी इंटर स्टेट काउंसिल जो है वो यहाँ पर रिकॉन्स्टिट्यूट की गई प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरीके से प्राइम मिनिस्टर भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी, inter state council with prime minister और इसी के साथ में चीफ मिनिस्टर। तो ऑल स्टेट आप लोगों को यहाँ पर जो भी आते हैं और यूनियन टेरिटरी वो पार्टिसिपेट यहाँ पर करते हुए आप लोगों को नजर आएंगे, क्योंकि उनको एज ए इन्विटेशन भेजा जाता है कि हाँ आओ इसका पार्ट बनो। पहले इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। ये कॉन्स्टिट्यूट की गई थी आर्टिकल 263 के तहत, तो यानी कि संवैधानिक बॉडी है। जी हाँ बिल्कुल सही, संवैधानिक बॉडी है, पर लेकिन ये परमानेंट बॉडी नहीं है, ये याद रखिएगा। टाइम टू टाइम यहाँ पर ये बनाई जाती है और हटाई जाती है, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। बात करें यहाँ पर 28 मई 1990 में यहाँ पर ये बेसिकली प्रेसिडेंट ऑर्डर के द्वारा बनाई गई, जब यहाँ पर सरकारिया कमीशन के द्वारा रिकमेंडेशन दी गई। आप लोग बोले कि जरूरत क्या, आखिर बना क्यों रहे हैं, तो ये आप लोगों को बताऊंगा अभी इसके बारे में। तो यहाँ पर जो एक तरीके से यह एक non permanent constitutional body, permanent नहीं है, जैसे आप लोगों को देखने को मिलती है दूसरी बॉडी परमानेंट बॉडी होती है कई सारी, ठीक है, पर लेकिन ये परमानेंट नहीं है, ठीक है। अगर बात करें यहाँ पर कमी जो यहाँ पर ये बेसिकली सेंटर स्टेट के रिलेशन को कैसे लेकर चलना है, तो उसके चलते यहाँ पर सरकारिया कमीशन बनाया गया था। तो उसने बोला यार इसका यूज कर लो, जब संविधान निर्माताओं ने यहाँ पर इसको बना रखा है। और क्यों बना रखा है, क्योंकि यहाँ पर डिसेंट्रलाइज करना है। देखिए पावर जो है एक इंसान के हाथ में नहीं होनी चाहिए, नीचे तक पहुंचनी चाहिए। फाइनेंशियल रिसोर्सेज भी नीचे तक पहुंचने चाहिए, डिवोल्यूशन होना चाहिए जो भी यहाँ पर एक तरीके से जो भी अरेंजमेंट है यहाँ पर, ताकि एक तरीके से फुलफिल किया जा सके ऑब्लिगेशन, यानी कि एक तरीके से पर्टिकुलर एरिया में काम कैसे करना है, ठीक है, लोन को कैसे कैसे नीचे तक लेकर चलना है, ठीक है, तो उसके ऊपर काम करना है। इसी के साथ में यहाँ पर एक तरीके से जो एक मुद्दा है कि सेंटर स्टेट के बीच में रिलेशन को मेंटेन रखने के लिए कि arm force special power act लगा दिया, तो कहां कहां पर लगाना है, कहां कहां पर हटाना है, तो वो सारी बातें भी यहाँ पर डिस्कस की जाती है। तो इसलिए यहाँ पर बार बार ये न्यूज में आ जाते हैं। तो कई सारे फायदे आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो पहले तो बताई दिया यहाँ पर 1996 में यहाँ पर बनाई गई, ठीक है, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा कुछ कुछ बातें। ये मैं बात करूं इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में, पर लेकिन इसके अंदर अगर आप लोगों से बात करें स्टैंडिंग कमेटी के बारे में, ठीक है, इंटर स्टेट काउंसिल की जो स्टैंडिंग कमेटी होती है वो 1996 में सेटअप की गई और उसके अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा यूनियन होम मिनिस्टर चेयरपर्सन होते हैं। इंटर स्टेट काउंसिल के जो होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर चेयरपर्सन होते हैं, पर स्टैंडिंग कमेटी जो इसकी होती है उसके अंदर कौन रहते हैं, उसके अंदर होम मिनिस्टर जो है वो बेसिकली चेयरपर्सन रहेंगे। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। सेक्रेटरिएट जो था वो सेटअप किया गया 1991 में, ठीक है। इसी के साथ में 2011 में फंक्शन जो थे वो यहाँ पर स्टार्ट किए गए जोनल काउंसिल के साथ में यहाँ पर एक तरीके से। और फंक्शन जो है यहाँ पर बात करें तो ये कंसल्ट करने का काम रहता है कि राज्यों के साथ में कंसल्ट कर कर चीजों को आगे लेकर चलना है। देखिए स्टेट और जो सेंटर है उसके बीच में रिलेशन अच्छे रहने चाहिए, जैसे कि जीएसटी को इंप्लीमेंट करना है, ठीक है, डिजास्टर मैनेजमेंट हो गया, टेररिज्म वाला इशू हो गया, इंटरनल सिक्योरिटी वाला इशू हो गया, तो यहाँ पर मिलकर काम करेंगे तो तभी काम चलेगा ना, ऐसे कैसे काम चलेगा, एक कह रहा है ऐसे करना है, दूसरा कह रहा है नहीं करना है। कॉन्स्टिट्यूशनल यहाँ पर बैकिंग होनी चाहिए, वो काफी जरूरी है, ठीक है, कोऑपरेशन की काफी जरूरी है यहाँ पर सेंटर स्टेट रिलेशन में मेंटेन रखने के लिए। और ट्रस्ट डेफिसिट होता है उसको भी यहाँ पर खत्म करना है ताकि यहाँ पर चीजों को अच्छे से इंप्लीमेंट किया जा सके, ये जरूरी रहता है। पर लेकिन कई सारी लिमिटेशन आती है। एक तो सबसे बड़ी रिकमेंडेशन है बस नेचर, यानी कि बोल देंगे भाई साहब ऐसा कर लो, मानना ना मानना तुम्हारा काम है, ठीक है। परमानेंट टाइप की नहीं है, इसकी वजह से और दिक्कत देखने को मिलती है। प्रेसिडेंट बोलेंगे सेट कर ले तो ठीक है, सेट कर लिया पब्लिक इंटरेस्ट में, ठीक है। मीटिंग बोलते हैं इसकी जल्दी जल्दी होनी चाहिए, साल में कम से कम 3 बार मिल लो। अब इसकी 12 मीटिंग हुई है 1990 से लेकर अब तक का, यह बोलते हैं साल में 3 बार मिल लो। और यहां पर मैं 12 मीटिंग कह रहा हूं 1990 से, 10वीं मीटिंग हुई थी 2006 में, फिर यहां पर 11वीं मीटिंग हुई, 10वीं से 11वीं मीटिंग 2006 से 2016, 10 साल बाद हुई, और बोला क्या है एक साल में 3 बार, इसलिए काम नहीं होता है। फिर जो नेक्स्ट जो मीटिंग हुई यहां पर 2017 में, तो समझ सकते हैं आप लोग यहां पर, तो परमानेंट यहाँ बात करें तो इसकी वजह से दिक्कतें निकल कर आती है। तो यहां पर होना चाहिए कि एक प्रॉपर वे में चीजों को फॉलो करके चलना है और पीरियोडिक मीटिंग हुए तभी तो सोल्यूशन निकलेगा। तो ये बातें यहां पर की जा रही है, ठीक है। तो ये था एक पर्टिकुलर टॉपिक जो कि क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछा जा सकता है, तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो यहां से आप लोग देखते हैं ये सारे के सारे दोनों के दोनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जो भी अभी बताया सरकारिया कमीशन और ये आर्टिकल आप लोग याद रखिएगा, कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर स्टैंडिंग कमेटी के बारे में बात की जा रही है, ठीक है, तो ये कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो लास्ट वाला प्राइम मिनिस्टर बोला है चेयरपर्सन, तो ये गलत हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, अगर सी ए आप लोग गलत करते तो आंसर इसके यहाँ पर ए हो गया, ठीक है। तो ये यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है। तो ऐसे आप लोग देखिए यहाँ पर, तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में इसको लेकर नहीं होना चाहिए, अगर होगा तो उसको दूर करना है, ओके। आगे चलते हैं, एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल है यहाँ पर, ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा ओलंपिक के बारे में, ठीक है। ओलंपिक के बारे में यहाँ पर इससे रिलेटेड आर्टिकल है, UPSC प्रीलिम्स और जीएस पेपर 2 के साथ में आप लोग कनेक्ट कर सकते हैं। इंडिया जो है first Olympic value education programme चला रहा है, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा लॉन्च किया गया था। बेसिकली ये उड़ीसा जो है, उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक के कोलैबोरेशन में, और यहाँ पर अभिनव बिंद्रा जो फाउंडेशन ट्रस्ट है वो मिलकर काम कर रही है। तो कई सारे क्वेश्चन आप लोगों से यहाँ पर पूछे जा सकते हैं इसके बारे में। तो ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन प्रोग्राम, ठीक है, तो OVEP बोलूंगा इसको मैं जब डिस्कस करेंगे हम लोग यहाँ पर। तो ओलंपिक वैल्यू एजुकेशन प्रोग्राम जो है ये उड़ीसा के साथ मिलकर यहाँ पर काम कर रहे हैं। और यहाँ पर ये 90 स्कूल के अंदर में जो बेसिकली जो यहाँ पर पर्टिकुलर एरिया में अगर बात करें, जैसे यहाँ पर बात की जा रही है राउरकेला और जो भुवनेश्वर के अंदर इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा, लगभग 32,000 के करीब बच्चे यहाँ पर इसको एंजॉय करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। जो भी यहाँ पर आई इंटरनेशनल लेवल और जो यहाँ पर इंटरनेशनल जो यहाँ पर लेवल पर जो भी प्रोविजन रहते हैं बेसिकली इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के द्वारा यंग यूथ के लिए, तो उनके अंदर वो उस तरीके की वैल्यू क्रिएट करेंगे ताकि आने वाले टाइम में अगर कोई काम करना चाहता है, उस लेवल पर तैयारी करना चाहता है, और जैसे नीरज की तरीके से कोई बनना चाहता है तो यहीं से ही एक स्टार्ट हो जाएगी स्कूल से ही, ठीक है। तो ये बेसिकली डेवलप किया गया था 2006 में एड्रेस करने के लिए, ताकि यहाँ पर जो भी लाइफ स्टाइल, जो भी एक तरीके से जो ड्रॉपिंग होती है स्कूल से, नहीं बच्चे छोड़कर चले गए, तो किस कोई बच्चा मान लीजिए एजुकेशन में अच्छा नहीं है, हो सकता है गेम में बड़ा शानदार हो, तो उसको कैसे आप लोग लेकर चल सकते हैं, तो, तो दे सकते हैं। जैसे नीरज से पूछा गया एक पर्टिकुलर इंटरव्यू के अंदर में कि अगर आप यहां पर काम नहीं करते तो क्या होता, तो इनके द्वारा बड़ी एक नहीं फनी मिजाज में बोला गया, तो भाई साहब की अपने नहीं गाय भैंस मतलब नहला रहा होता, तो वाली बातें बोलेगी। तो अगर किसी का पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है तो हो सकता है कहीं और टैलेंट हो, इस तरीके से देश का नाम रोशन कर दे। तो ये चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेगी, तो उसके ऊपर काम करना जरूरी है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी क्रिएट की गई 1894 में। ओलंपिक जो मूवमेंट आप लोगों को देखने को मिला, इसी के साथ में नॉन गवर्नमेंटल स्पोर्ट ऑर्गेनाइजेशन है ये स्विट्जरलैंड, जो बेसिकली ल्यूसेन में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इंटरनेशनल ओलंपिक जो कमेटी यहाँ पर रेस्पॉन्सिबल है समर और विंटर ओलंपिक कराने के लिए। क्वेश्चन अगर यहां से भी आप लोगों से पूछ ले कौन कौन सा कलर किसको प्रेजेंट करता है, याद रखिएगा जो ब्लू कलर है वो यूरोप को प्रेजेंट करता है, अफ्रीका को काला कलर दिया गया है, ठीक है, नॉर्थ और साउथ अमेरिका को रेड कलर दिया गया है, एशिया को पूरा येलो कलर दिया गया है, और ऑस्ट्रेलिया इनकी ओशियानिया जो पूरा ग्रुप है इसमें इसको यहां पर ग्रीन कलर दिया गया है। तो ये आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो कोई भी डाउट आप लोग के माइंड में इसको लेकर नहीं होना चाहिए, अगर कोई डाउट होगा तो उसको क्लियर कर कर आप लोगों को आगे बढ़ना है, ठीक है। तो क्या क्या देखा हम लोगों ने, पहले हम लोगों ने यहाँ पर एक यासीन मलिक का केस देखा, फिर यहाँ पर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट और सारी बातें मैंने आप लोगों को डिटेल में बताई, कोई कंफ्यूजन उसको लेकर आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। इसी के साथ में क्वेश्चन भी थे, क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट किया करो, अच्छा लगता है यार। और हाँ, पीडीएफ आप लोग की सारी टेलीग्राम पर प्रोवाइड करा दी है, उनको आप लोग जाकर देख लेना, जो जो भी पीडीएफ आप लोगों को चाहिए सारी पीडीएफ टोटली आप लोग इकट्ठी यहाँ पर मिल गई है, ठीक है। तो देख लेना इनको और आंसर राइटिंग ग्रुप में आंसर राइटिंग जरूर किया करो, अच्छा लगता है जब आप लोग पार्टिसिपेट करते हो और इससे आप लोगों को भी कॉन्फिडेंस आएगा जब एग्जामिनेशन हॉल में जाकर आप लोग बैठोगे। कुतुब मीनार के बारे में सारी बातें बताई, क्वेश्चन भी आप लोगों से पूछे और भी कई सारी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी। इंटर स्टेट काउंसिल के बारे में कई सारी बातें हम लोगों ने जानी, ठीक है। तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए इसको लेकर आप लोगों के माइंड में। इसी के साथ में क्वेश्चन भी थे इससे रिलेटेड और इसी के साथ में ओलंपिक के बारे में कुछ बातें जानी, ठीक है। तो आज का डिस्कशन यहीं पर समाप्त करते हैं। अपना ध्यान रखिए, अपना ख्याल रखिए और पढ़ाई को अच्छे से एंजॉय करते रहिए। नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूं, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।